हाय दोस्तों, T4 channel में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में आप सीखेंगे कि आप nykaa एप्लीकेशन में order या shopping कैसे कर सकते हैं। तो चलिए आज की वीडियो में सबसे आसान तरीके के साथ सीखेंगे कि उसमें order कैसे करते हैं, उसमें आपको कैसे एड्रेस वगैरह डालना है, सारा प्रोसेस आज की वीडियो में सीखेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको nykaa एप्लीकेशन डाउनलोड करना है, तो प्ले स्टोर एप्लीकेशन ओपन करना है। यहाँ पे ऊपर में सर्च करना है nykaa लिख करके आपको सर्च कर लेना है। जैसे आप सर्च करेंगे आपके सामने nykaa एप्लीकेशन आ जाएगा। इस एप्लीकेशन को आपको इंस्टॉल कर लेना है, हमने पहले से डाउनलोड करके रखा है, तो इसको हम ओपन में क्लिक करेंगे। जैसे हम ओपन में क्लिक करेंगे तो आपके सामने फर्स्ट टाइम इस तरीके का इंटरफेस दिखाई दे। अब यहाँ पे लिखा हुआ है कि यूज़ कोड फर्स्ट 200 रुपये का आपको डिस्काउंट मिलेगा, ऑफ मिलेगा, छूट, अगर आप फर्स्ट टाइम order करते हैं तो। चलिए यहाँ पे आपको क्या करना है, नीचे लॉगिन और साइनअप का ऑप्शन है, तो यहाँ पे 2000 nykaa रिवार्ड पॉइंट आपको मिलेगा अगर आप फर्स्ट टाइम एक साइनअप करते हैं तो। यहाँ पे दो तरीके से आप साइनअप कर सकते हैं, पहला है मोबाइल नंबर के थ्रू और दूसरा है continue with a Google account. तो यहाँ पे मोबाइल नंबर वाले ऑप्शन में आपको क्लिक करना, जैसे मोबाइल नंबर में क्लिक करेगा यहाँ पे खुद ब खुद आपका मोबाइल नंबर ले लेगा। अब यहाँ पे कंटिन्यू विथ जिस नंबर के ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आपने क्लिक किया यहाँ पे आपका nykaa एप्लीकेशन ओपन हो गया। ओके, अब यहाँ पे क्या करना है, नेक्स्ट के ऑप्शन में नीचे क्लिक करना है, फिर से यहाँ पे नेक्स्ट के ऑप्शन में क्लिक करना है और गॉट it में क्लिक कर देना है। अब let's go का ऑप्शन जो है इसमें आपको क्लिक करना है, फिर गॉट it में क्लिक करना है। अब ये आपका nykaa एप्लीकेशन रेडी हो गया। अब यहाँ पे आप चाहते हैं order करना तो दो तरीके से कर सकते हैं। एक तो आप यहाँ से यहाँ पे आपको कैटेगरी मिल जाता है कि आपको मेकअप वाला सामान चाहिए या फिर स्किन केयर का या हेयर केयर का या फिर बोथ एंड बॉडी का, और फिर यहाँ पे nykaa एवरीडे, और यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। तो यहाँ पे जो भी आपको लेना है यहाँ से भी ले सकते हैं, health and wellness, mom and baby products. तो यहाँ से जो भी आपको चाहिए तो यहाँ से भी जा सकते हैं अगर आपको कोई स्पेसिफिक आइटम चाहिए तो आप यहाँ से सर्च ऑन nykaa का जो ऑप्शन है इसमें आपको क्लिक करना है, यहाँ से आप सर्च कर सकते हैं। तो फॉर एग्जांपल के लिए यहाँ पे हम लेंगे मॉइस्चराइज़र क्रीम, तो यहाँ पे मॉइस्चराइज़र हमने सर्च कर लिया। अब यहाँ पे मॉइस्चराइज़र बहुत सारे ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे, तो जो भी ब्रांड का आपको लेना है यहाँ से आप जा सकते हैं। तो फॉर एग्जांपल मुझे ये वाला लेना है, तो हम ये वाला जेल खरीदेंगे, Neutrogena hydro boost water gel. तो इसमें हम क्लिक कर लेंगे। जैसे हमने क्लिक कर लिया, अब यहाँ पे आपको ऑप्शन इस तरीके से खुलते हैं। यहाँ पे डिटेल में पूरा खुल गया कि आपको 15 ग्राम वाला चाहिए या फिर 50 ग्राम वाला। अगर आप 50 ग्राम वाला ख़रीदते हैं तो इसका जो वैल्यू है ये चेंज हो जाएगा, यानी कि अमाउंट इसका चेंज हो गया। तो यहाँ पे हम 15 ग्राम वाला ही रहने देंगे। उसके बाद नीचे आना है, यहाँ पे 100% ऑथेंटिक है प्रोडक्ट, ईजी रिटर्न पॉलिसी है। यहाँ पे आप इसका रिव्यू वगैरह नीचे देख सकते हैं कि जो पब्लिक खरीदी है उसके बारे में, इसके बारे में क्या उन्होंने इसका रिव्यू दिया है। तो यहाँ पे ऑसम प्रोडक्ट सब लिखा है, तो ये प्रोडक्ट सही है, ज़्यादा रिव्यू भी है। तो इस प्रोडक्ट को हम खरीदने के लिए नीचे ऑप्शन है ऐड टू बैग का, तो ऐड टू बैग वाले ऑप्शन में क्लिक करना है। अब ये आइटम जो है हमारा बैग में चले गया। तो बैग में आइटम देखने के लिए क्या करना है, यहाँ पे सर्च आइकन है, यहाँ पे हार्ट वाला दिल वाला आइकन है और उसके बाजू में ये बैग वाला आइकन है। तो ये बैग वाला आइकन में आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप अपने शॉपिंग बैग में आ चुके हैं, जैसे कि ऊपर लिखा हुआ है शॉपिंग बैग। अब यहाँ पे लिखा है चेक डिलीवरी डेट्स। अब यहाँ पे क्या करना है, ये जैसे कि आपको बोल रहा है कि 2000 रिवार्ड पॉइंट यानी कि 20 रुपये का आपको छूट मिल जाएगा अगर आप फर्स्ट टाइम यूज़र हैं तो। यहाँ पे अप्लाई में हम क्लिक कर देंगे और ये देखिए 450 रुपया हो गया और यहाँ पे 20 रुपया माइनस हो गया। तो यहाँ पे 450 रुपया का आइटम 20 रुपया माइनस हो गया, तो 430 रुपये में हमें पड़ेगा। अब यहाँ पे प्रोसीड का जो ऑप्शन है नीचे, इसमें आपको क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप प्रोसीड में क्लिक करेंगे, अब यहाँ पे एड्रेस डालने का ऑप्शन आएगा, एंटर एड्रेस। तो यहाँ पे पिन कोड डाल देना है। तो चलिए हमारा पिन कोड डाल लेते हैं अपने एरिया का। अब यहाँ पे थाने महाराष्ट्र आ गया, हाउस नंबर यहाँ पे हम लिख लेते हैं। यहाँ पे हमने लिख लिया अपना बिल्डिंग का नाम और यहाँ पे ए विंग। अगर आप गांव से बिलोंग करते हैं तो अपने एरिया का नाम डाल दीजिएगा। उसके बाद रोड नेम एरिया कॉलोनी यहाँ पे लिखना है, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं। तो हमने लिख दिया। अब यहाँ पे जो कॉलोनी है, रोड नेम एरिया का नाम है, उसको हमने लिख दिया। अब यहाँ पे यूज़ डिफ़ॉल्ट एड्रेस का ऑप्शन में यहाँ पे क्लिक रहने दीजिएगा। उसके बाद नाम आपका यहाँ पे शो होगा, यहाँ पे आपका मोबाइल नंबर शो होगा। अब यहाँ पे ईमेल आईडी ऑप्शनल है, नहीं भी डालिएगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद शिफ्ट टू this address में ऑप्शन में आपको नीचे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे, अब यहाँ पे पेमेंट का ऑप्शन आएगा। तो आप पेमेंट किन तरीक़ों से आप कर सकते हैं, यहाँ पे UPI ID के थ्रू कर सकते हैं, यानी कि गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम से, क्रेडिट डेबिट कार्ड से, कैश ऑन डिलीवरी भी यहाँ पे अवेलेबल है। और यहाँ पे शॉप now पे लेटर और net banking, Paytm wallet, EMI facilities भी अवेलेबल है और गिफ्ट कार्ड से भी आप पेमेंट कर सकते हैं। तो चलिए हम लेंगे कैश ऑन डिलीवरी वाला ऑप्शन। तो यहाँ पे कैश ऑन डिलीवरी वाले ऑप्शन में हमने क्लिक किया तो यहाँ पे लिखा है कि cash on delivery is not available below 499 के नीचे आपको कैश ऑन डिलीवरी अवेलेबल नहीं है। तो हम क्या करेंगे कि हम एक और आइटम यहाँ पे ऐड कर लेंगे जिससे कि हमारा कैश ऑन डिलीवरी ऑप्शन जो है वो अवेलेबल हो जाए। तो चलिए हमने एक और आइटम ऐड कर लिया अपने बैग में। तो बैग वाला आइकन में आपको फिर से वापस से क्लिक करना है।
क्लिक करने के बाद जैसे कि आप देख रहे हैं हमने बैग में आइटम ऐड किया है, 1 2 और ये तीन आइटम ऐड कर लिया, जिससे कि यह इसका प्राइस थोड़ा ज़्यादा हो गया, बट ये कैश ऑन डिलीवरी ऑर्डर हमें मिल जाएगा। तो यहाँ पे प्रोसीड के ऑप्शन में आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे प्रोसीड टू पे के ऑप्शन में क्लिक करना है। अब यहाँ पे देखेंगे कि हमारा कैश ऑन डिलीवरी ऑप्शन लेता है या नहीं, तो चलिए हम कैश ऑन डिलीवरी में क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे बोल रहा है कि येस, आपका प्लेस ऑर्डर करने के लिए रेडी है, तो प्लेस ऑर्डर में क्लिक करेंगे, आपका ऑर्डर जो है वो कंफर्म हो गया nykaa में। तो दोस्तों इस तरीके से आप nykaa एप्लीकेशन में ऑर्डर या शॉपिंग कर सकते हैं। और दोस्तों याद रहे, अगर आप 400 से ऊपर का अमाउंट खरीदते हैं प्रोडक्ट, तब जाके आपको कैश ऑन डिलीवरी का ऑप्शन मिलेगा, नहीं तो नहीं मिलेगा। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।